चलिए my dear students, एक नई वीडियो की शुरुआत हम करते हैं। अगर आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। जैसे आपने थंबनेल देखा होगा जिस पर लिखा है कि ये Exams आपको 100% pass guarantee देंगे। तो my dear student, जैसे हम सभी जानते हैं कि मैं भी आपके लिए 2023 की तैयारी करा रहा हूं और आपने भी 2023 बोर्ड एग्जाम की ही तैयारी कर रहे हैं। तो इसमें कुछ डाउट हमको ये भी रहता है कि हम जितना पढ़ रहे हैं क्या उतना हमारे लिए काफी है या हमारी पढ़ाई में कुछ कमी या कुछ कोताही तो नहीं आ रही है। इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चंस हमें होते हैं। तो my dear students, इस क्वेश्चंस को पार करने के लिए, इस क्वेश्चंस को आगे बढ़ाने के लिए हमको रिवीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल यहां पर अदा करता है इन Exams के लिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, सिंपली पढ़ते चले आते हैं, जो भी वर्क है करते रहते हैं और जो भी आंसर्स है वो याद करते रहते हैं। लेकिन जब भी आपको कॉन्फिडेंस आएगा तभी आप लोग अपने आप में यकीन कर पाएंगे जब आप उसका रिवीजन करोगे, उसका मॉक टेस्ट आप लिख पाओगे। जैसे मैंने ऑलरेडी आप लोगों के लिए मटेरियल भी अपलोड कर रहा हूं और आंसर्स भी अपलोड कर रहा हूं। दोनों भी अगर आप साथ साथ चलेंगे तो आपको बहुत ही बेनिफिट होगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स देख रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स देख भी नहीं रहे होंगे शायद। चलिए कोई बात नहीं, जो स्टूडेंट देखें उन लोगों का बेनिफिट होगा। My dear students, अभी हमको 100% पास होना है तो रिवीजन बहुत जरूरी है। रिवीजन, अब ये रिवीजन कैसे करें, कहां से करें रिवीजन, बहुत सारे क्वेश्चंस आपके माइंड में आते होंगे। चलिए इस रिवीजन को करने के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके पास मंडे से आपके Exams है। Monday revision model practice papers government की तरफ से कंडक्ट किया जा रहा है। अब स्टूडेंट्स ये भी कमेंट कर सकते हैं कि सर हमारे स्कूल में इन Exams को नहीं कंडक्ट कर रहे हैं, और कुछ स्टूडेंट्स कह सकते हैं कि हमारे स्कूल में कंडक्ट कर रहे हैं। मैं जानता हूं कुछ स्कूल में कंडक्ट कर रहे हैं, कुछ स्कूल में कंडक्ट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से दो मॉडल प्रैक्टिस पेपर्स टेस्ट है, दो है, एक थर्टीन से थर्टीन जनवरी से है, सॉरी ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री जनवरी से है, एक थर्टीन फरवरी से है, थर्टीन फरवरी सेकेंड। ये दो मॉडल प्रैक्टिस पेपर्स आपके कंडक्ट किए जा रहे हैं। कुछ स्कूल में कंडक्ट कर रहे हैं, कुछ स्कूल में नहीं कर रहे हैं। तो जो स्टूडेंट्स कंडक्ट नहीं कर रहे हैं, हिम्मत मत हारिए। क्वेश्चन पेपर्स मैं अपलोड करूंगा इस चैनल पे, आप क्वेश्चन पेपर्स को देखकर समझ सकते हैं कि कितने क्वेश्चंस उसके अंदर आप कर सकते हैं। अपने आप को एनालाइज करना बहुत जरूरी है।
एनालाइज कर लेना। देखिए, एक मजदूर भी होता है तो दिन भर जब मेहनत करता है तो उसको जब मजदूरी मिलती है तभी उस मेहनत का फल उसको मिलता है। अब वो मजदूर दिन भर मेहनत करते रहता है, फिर उस जब मेहनत खत्म हो जाएगी, उसको हम मजदूरी नहीं दे रहे तो वो बहुत मायूस हो जाएगा, गुस्से में आ जाएगा। तो हम भी उसी तरह है, हम इतना कुछ पढ़ रहे हैं तो हमको अच्छे मार्क्स, हमको रिजल्ट चाहिए। हमको रिजल्ट नहीं मिल रहा है, हम सिर्फ पढ़ते ही जा रहे हैं, पढ़ते ही जा रहे हैं, जिसका कोई बेनिफिट नहीं है तो कोई भी फायदा नहीं होगा। तो my dear students, हम कहाँ थे? रिवीजन प्रैक्टिस टेस्ट के पेपर के पास। बहुत सारे स्टूडेंट्स इन एग्जाम्स को शायद इजी ले रहे होंगे। मैं कहता हूं कि सीरियस होकर पढ़ीजिए। हर एग्जाम, हर टेस्ट आपका यही सोचकर पढ़िए कि यह हमारा फाइनल एग्जाम है, हम इन एग्जाम के लिए जी जान मेहनत करेंगे, जी तोड़ मेहनत हम इस एग्जाम्स के लिए करेंगे। ये एग्जाम हमारे लिए फाइनल एग्जाम है। इस एग्जाम में अगर हम पास हो जाएंगे तो और अच्छे मार्क्स के लिए हम कोशिश करेंगे। अगर फेल होते हैं तो एक और एग्जाम है, वहां पर कोशिश करना है कि हमको अच्छे मार्क्स आना चाहिए। बल्कि हमें नए एग्जाम से जाने तो हमको क्या करना है, एग्जाम्स होते रहते हैं। ऐसे अगर आलसीपन अगर आप में आ जाएगा, अवॉइड करने लगोगे तो आपका दिमाग भी कहेगा कि अरे जान दो, क्या पढ़ते हो, जाने दो, एग्जाम्स ऐसे ही जाएंगे। तो इसीलिए एक स्ट्रॉन्ग बिलीव रखना है आप लोग, अपने दिमाग में एक माइंडसेट बनाना है, एक माइंड में माइंडसेट बनाना है कि Exams हमको अच्छे लिखेंगे। तो my dear students, ये जो Exams है, मंडे से जो Exams है, एवरी डे दो पेपर्स है, मैंने टाइम टेबल अपलोड कर दिया है ऑलरेडी। हो सकता है कि कुछ स्टूडेंट्स के लिए मुश्किल हो जाए क्योंकि दो सब्जेक्ट एक साथ कवर करना, जैसे लास्ट डे से पहले, सोशल से पहले तीन सब्जेक्ट आपको कवर करना है, करना है, सोशल, बायोलॉजी, फिजिक्स, दिक्कत होगी, प्रॉब्लम होगा। लेकिन my dear students, अगर एक पेपर आप 100% में से 60% भी अगर आप लिख रहे हो इस एग्जाम में, तो समझो कि आप अच्छे मार्क्स से पास हो गए। ओनली 100 में से 60%। मैं समझ सकता हूं कि दिक्कत हो जाएगी तीन सब्जेक्ट कवर करना, लेकिन ये क्रूशियल मोमेंट है, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है हमारे पास कि हम अपने आप को प्रूफ कर पाए कि हम लिख, लिख सकते हैं, हम कर पाते हैं। ये Exams जो हो रहे हैं, यहां पर आपको पेपर पैटर्न का पता चल जाएगा। पेपर आपका पेपर किस तरह आ रहा है, पैटर्न आपको पता चल जाएगा, पेपर पैटर्न। यहां क्योंकि एक ही पेपर है, सिंगल पेपर है आपको, जैसे पहले से हमको इस न्यूज के बारे में पता है, सिंगल पेपर सिस्टम है, सिंगल पेपर है। अब यहां पर आपको पता चलेगा कि फर्स्ट सेक्शन के क्वेश्चंस कैसे आ रहे हैं, सेकंड क्वेश्चन के कैसे क्वेश्चंस कैसे आ रहे हैं, थर्ड सेक्शन के क्वेश्चंस कैसे आ रहे हैं, यहां पर आपको पता चल जाएगा। यकीन मानिए अगर ये Exams आप अच्छी तरह लिखते हैं, जैसा आपके पास ये दो पेपर्स होंगे, गवर्नमेंट प्रैक्टिस टेस्ट पे दो पेपर्स है और दो प्री फाइनल्स है, ट्वेंटी सेवेंथ सेकंड से लेकर मार्च तक आपको दो प्री फाइनल्स है, टू प्री फाइनल्स। तो मतलब कितने हो गए आपके गवर्नमेंट पेपर्स? चार गवर्नमेंट पेपर्स हो गए। अभी जो आप मंडे से लिख रहे हैं जो टेस्ट 50% 50% सिलेबस है, मैंने सिलेबस ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, आप मेरे इस चैनल पे पिछले वीडियो में जाकर चेक कर सकते हैं। Six six lessons, seven seven lessons है। और सेकंड मॉडल पेपर जो फरवरी में हो रहा है वो मॉडल पेपर में भी 50% है, मतलब 100%। लेकिन जो दो प्री फाइनल होंगे वो कंप्लीटली एक आपका रिवीजन मिलेगा। तो my dear students, अगर ये चार पेपर आप अच्छी तरह लिख पाते हैं तो आप 100% गारंटी से पास हो जाओगे। 100% जिसके अंदर कोई दोहराए नहीं, इसके अंदर कोई डाउट करने का चांस ही नहीं है। लेकिन उसके लिए क्या करना होगा? प्रिपरेशन अच्छा होना होगा आपका, रिवीजन अच्छा होना होगा, डेडिकेशन के साथ आपको पढ़ना होगा, सब्जेक्ट पे आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए, आप क्या लिख रहे हैं, क्या लिख पाते हैं, वो भी एक कॉन्फिडेंस आप पर होना चाहिए। ये सारे चीजें अगर रहेंगे तो ये आपका मंडे वाला एग्जाम अच्छा जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी भी इजी लेकर, लाइट लेकर बैठे हैं कि हाँ एग्जाम आने तो देखेंगे। ये बहुत आपको महंगा पड़ने वाला है, बहुत मुसीबत होने वाली है अगर आप यहाँ पर इन टेस्टों को अच्छा नहीं लिखेंगे। जो स्कूल में नहीं ले रहे हैं वो स्कूल वाले कोई टेंशन की बात नहीं है, मैं इस चैनल पे अपलोड करूंगा, उस क्वेश्चन पेपर को आप देख लीजिए, देखकर अच्छे से लिखना की कोशिश कीजिए। तो my dear student, जितना भी आप पढ़े हैं उसको अगर सक्सेसफुल बनाना चाहते हैं तो ये टेस्ट आपको सीरियसली लिखना पड़ेगा, अच्छी तरह आपको लिखना पड़ेगा। हाफ ऑफ पोर्शन है, हाफ ऑफ पोर्शन आप अच्छी तरह आप लिख सकते हो, थोड़ी मेहनत आपको ज्यादा करना होगा। पढ़ीजिए आप, नाइट करीजिए, मॉर्निंग पढ़ीजिए, जैसा आपको मन लगता है, जैसा आपको दिल लगता है, आपकी कन्वीनियंस के हिसाब से पढ़ीजिए, लेकिन एग्जाम अच्छी तरह लिखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ये जो Exams है आपको गारंटी देते हैं कि आप बोर्ड एग्जाम में पास होने की। यहां पर अगर एक आध सब्जेक्ट में कभी आप कम मार्क्स आते हैं या फेल हो जाते हैं तो आपके पास एक और मौका रहेगा कि उस एग्जाम में मैं कवर कर पाऊंगा। लेकिन बोर्ड एग्जाम में अगर एक बार आप फेल हो जाते हैं तो फिर आपको डायरेक्ट कंपार्टमेंटल के लिए, एडवांस सप्लीमेंट्री के लिए ही जाना पड़ेगा। तो ये कुछ बातें थे मुझको समझाना, क्योंकि मंडे से एग्जाम से सीरियस होके पढ़िए। बहुत सारे स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सर रिवीजन, रिवीजन, मैंने ऑलरेडी सारा रिवीजन अपलोड कर दिया है। जो रेगुलर रिवीजन होता है वही मैं अपलोड करूंगा। पेपर एनालिसिस जरूर करूंगा, कौन सा पेपर कैसा रहेगा, क्वेश्चन पेपर आपको अपलोड करूंगा एग्जाम होते ही। और अच्छी तरह लिखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि बोर्ड Exams को ज्यादा आपको टाइम नहीं है। आप जितना भी टाइम आपका बचा हुआ है सारा रिवीजन के लिए ही रख देना है आपको। Practice paper 1, practice paper 2, उसके बाद pre, pre final paper 1, pre final paper 2, दो पेपर, चार आपके टेस्ट होंगे। ये चार अच्छी तरह आप लिख पाओगे, चार के चार, तो आपका बेस्ट रिजल्ट आने के 100% चांसेस है। अगर एक आध सब्जेक्ट में कोई कमजोर है तो मुझसे आप पूछ सकते हो, मैं आपको हेल्प करूंगा, या अपने टीचर से हेल्प ले सकते हो, किसी से भी हेल्प ले सकते हो। लेकिन ज्यादातर सब्जेक्ट अच्छी तरह लिखने की कोशिश कीजिए। एक आध दो सब्जेक्ट अगर वीक है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा टाइम है उसको कवर कर पाएंगे। लेकिन आप पूरे ही सब्जेक्ट नहीं लिख रहे हैं तो इससे मुश्किल वाली, मुश्किल वाली कोई बात नहीं हो सकती। तो my dear student, dedication के साथ थोड़ा टाइम से टाइम टेबल बनाकर टाइम ज्यादा लगाते हुए हैप्पीली आप अच्छी तरह पढ़ेंगे, अच्छी तरह Exams लिखेंगे, तो आपका उतना ही आपकी गारंटी बढ़ जाएगी कि आपके एग्जाम में पास हो सकेंगे। तो ये छोटी सी वीडियो थी आप सभी के लिए, अच्छी लगी हो।